नमस्कार दोस्तों, study iq पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, एक बहुत ही बेहतरीन खबर मैं कहूँगा फॉर ऑल दोज पीपल जो कि नेशनल पार्क्स में जाना पसंद करते हैं, जो कि वाइल्ड लाइफ एंथुजियास्ट हैं या फिर जो टाइगर रिजर्व में घूमना पसंद करते हैं, उनके लिए बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। भारत ने अपनी पहली hot air balloon safari launch कर दी है और ये की गई है मध्य प्रदेश के bandhavgarh tiger reserve में। जानेंगे कि असल में hot air balloon safari क्या होती है, hot air balloon के पीछे की जो साइंस है उसको भी समझेंगे, बहुत ही आसान है और बहुत ही मज़ेदार भी है। And also we will discuss about certain interesting facts about the Bandhavgarh tiger reserve. So चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। अपनी क्वेरीज आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। studyIQ ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं from the Google Play Store और ऐप पे आपकी यूपीएससी की तैयारी को आसान करने के लिए हमने कई सारे कोर्सेज लॉन्च किए हुए हैं, जिसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है पास्ट ईयर Prelims डिस्कशन का कोर्स, जिसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है। यदि आप तैयारी कर रहे हैं, जल्दी से ऐप को डाउनलोड करें और इस कोर्स को बाय करें। ऑल राइट, सो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये पिछले साल के ऑलमोस्ट आखिरी दिनों में इसको लॉन्च किया गया था। दिसंबर 26 की ये न्यूज़ है द ट्रिब्यून न्यूज़पेपर की, India's first tiger reserve hot air balloon safari in Madhya Pradesh. तो देखिए, मध्य प्रदेश को आपको मालूम होना चाहिए टाइगर स्टेट ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। अ, मध्य प्रदेश में लगभग, अ, इंडिया के जो वाइल्ड टाइगर पॉपुलेशन है उसका 20% आपको केवल एक राज्य में मिलते हैं, that is Madhya Pradesh. And not only India, अगर हम दुनिया भर की टाइगर पॉपुलेशन की बात करें तो जो करंट एस्टिमेट्स हैं उसके अनुसार लगभग 10% of the world tiger population केवल और केवल मध्य प्रदेश में ही देखने को मिलती है। अब यहाँ पे मध्य प्रदेश के एक टाइगर रिजर्व में जिसका नाम है Bandhavgarh tiger reserve, and I want to tell you Bandhavgarh tiger reserve केवल इंडिया लेवल पर ही फेमस नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी काफ़ी सारे लोग आते हैं, काफ़ी सारे एंथुसियास्ट आते हैं जो कि इस टाइगर रिजर्व को विजिट करने आते हैं। इस टाइगर रिजर्व में इंडिया की पहली hot air balloon safari launch कर दी गई है और इसके बारे में हम जानेंगे कि ये जो hot air balloon राइड है ये कहाँ कहाँ पे लॉन्च की गई है। देखिए, किसी भी टाइगर रिजर्व में या फिर किसी भी बायोस्फीयर रिजर्व में क्या होता है कि उसको तीन भागों में तोड़ा जाता है, तीन या फिर चार भाग कह सकते हैं आप। इसमें क्या होता है, जो सबसे सेंटर वाला एरिया होता है, this is called as the core area, जिसको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। कोर एरिया में क्या होता है कि आप वहाँ की जो नेचुरल ब्यूटी है, वहाँ की जो, अ, एस्थेटिक्स है, वहाँ की जो वाइल्ड लाइफ है, उसको किसी भी रूप से डिस्टर्ब नहीं कर सकते हैं। कोर एरिया को कानूनन तौर पर भी प्रोटेक्शन दी जाती है, ठीक है। सो वहाँ पे जाके ना तो कोई रिसर्च कर सकते हैं, ना वहाँ पे जाके कोई टूरिज्म हो सकता है, ना वहाँ पे जाके कोई एजुकेशन की एक्टिविटी हो सकती है। कोर एरिया कंप्लीटली बंद रहता है, कंप्लीटली सील्ड रहता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट एरिया आता है आपका बफर एरिया।
बफर एरिया में चीज़ें थोड़ी अलग होती हैं। Buffer area is just next to the core area और बफर एरिया में आप आर एन डी एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, कुछ रिक्रिएशन यानी कि टूरिज्म या फिर पर्यटनों के लिए कुछ काम कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ एजुकेशनल एक्टिविटीज़ भी परफॉर्म कर सकते हैं। उसके बाद आता है ट्रांजिशन जोन, और ट्रांजिशन जोन के अंदर आपको ह्यूमन सेटलमेंट्स भी मिल जाती हैं। ट्रांजिशन जोन के अंदर आप एग्रीकल्चर भी कर सकते हैं, फॉरेस्ट्री भी कर सकते हैं, फिशिंग भी कर सकते हैं, या फिर किसी भी तरह का कमर्शियल एक्टिविटी जो कि वहाँ पे रहने वाले लोग पहले से करते आए हैं वो लोग उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो तीन एरियाज हैं इसमें जो आपकी हॉट एयर बलून राइड है इसको सीमित रखा जाएगा to the buffer area. As I told you, core area में कुछ भी अलाउड नहीं होता, तो हॉट एयर बलून राइड क्योंकि प्राइमरीली ये टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए किया गया है तो इसको सीमित किया जाएगा टू द बफर एरिया. यहाँ पे जो हॉट एयर बलून में लोग जाएंगे तो they can easily watch the tigers और उसके बाद लेपर्ड्स, इंडियन स्लॉथ बेयर और कई सारे और जो वाइल्ड एनिमल्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं उनको आप देख सकते हैं नाउ फ्रॉम अ हाइट। इसका देखिए, अगर आपने कभी नेशनल पार्क को विजिट किया होगा या किसी टाइगर रिजर्व को विजिट किया होगा तो अक्सर जो सफारीज होती हैं वो जीप सफारीज होती हैं या फिर कुछ, अ, कार्स में सफारीज करवाई जाती हैं, ठीक है, कुछ बसेस में सफारीज करवाई जाती हैं। और अक्सर क्या होता है कि बसेस के आने की वजह से, इंजन की आवाज़ की वजह से आप जो एनिमल्स को वहाँ पे देखने गए हैं उनको देख नहीं पाते हैं, बिकॉज अक्सर वो एनिमल्स कभी छुप जाते हैं या फिर कभी इधर उधर होते हैं। लेकिन इस केस में आप इस चीज़ का बहुत ही अच्छे से नज़ारा देख पाएंगे, बिकॉज अब आपको एनिमल आपको देख के डरेगा नहीं और आप काफ़ी हाइट पे होंगे, जिसकी वजह से आप काफ़ी आसानी से एनिमल्स को देख सकते हैं। खैर, इस सर्विस को ऑपरेट किया जाएगा by the Jaipur based Sky Vaults company. Sky Vaults company के बारे में भी आपको थोड़ी जानकारी देना चाहता हूं। स्काई वॉल्ट्स कंपनी जो है ये भारत की इकलौती और सबसे पहली कंपनी ऐसी है जिसको कि कंप्लीटली गवर्नमेंट ने सैंक्शन किया हुआ है और इसको लाइसेंस दिया हुआ है commercial hot air balloon operate करने का। जनवरी 2008 की बात है जब स्काई वॉल्ट्स को ऑफिशियल ऑथराइजेशन मिल गई थी from the ministry of civil aviation, so that वो इंडिया भर में हॉट एयर बलून एक्टिविटीज़ को कंडक्ट कर सके। और स्काई वॉल्ट्स के पास जो पायलट्स हैं ये केवल इंडिया से ही नहीं, कई सारे विदेशी, अ, पायलट्स भी इनके पास उपलब्ध हैं, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छी एक्सपर्टीज़ स्काई वॉल्ट्स कंपनी रखती है, जिसके चलते ये काफ़ी अच्छा नज़ारा आपको दे सकती हैं। Coming to the science behind the hot air balloon, देखिए काफ़ी सिंपल होती है और आप इसको इस इमेज से भी देख सकते हैं। एक चीज़ आपको मालूम होनी चाहिए टू अंडरस्टैंड द साइंस, और वो ये है कि जो हॉट एयर होती है वो लाइट होती है, लाइट होती है as compare to the cold air. क्योंकि हॉट एयर लाइट होती है तो वो ऑब्वियसली ऊपर राइज करती है, कोल्ड एयर ठंडी होती है तो वो नीचे राइज करती है।
बड़ी सिंपल सी चीज़ है, आपको तीन इमेजेस में तीनों चीज़ें समझ आ सकती हैं। पहली इमेज में balloon cools, weight is greater than the lift, balloon falls. देखिए जो आपका हॉट एयर है, जो लाल निशान से दिखाया गया है, ये छोटा एरो है, लेकिन जो नीले वाला एरो है ये बड़ा एरो है, यानी कि आपकी बैलून के अंदर जो ठंडी हवा है वो ज़्यादा है, जिसके चलते बैलून नीचे आता है। अगर सेकंड इमेज को देखें, balloon is hot, lift is equal to weight, balloon floats. इस केस में बैलून आपका फ्लोट करता है, ना ऊपर जाता है ना नीचे जाता है। और तीसरी इमेज को अगर आप देखें तो लाल रंग की एरो आपकी बड़ी हो चुकी है, ब्लू रंग की एरो छोटी है। So balloon heats up, lift is greater than the weight और बैलून राइजेस। सो बेसिकली जब आपकी बैलून के अंदर की गर्म हवा बढ़ जाती है और ठंडी हवा कम हो जाती है तब बैलून ऊपर उठता है। जब ठंडी हवा बढ़ जाती है और गर्म हवा कम हो जाती है तो बैलून नीचे आता है। जब दोनों का लेवल बराबर होता है तो बैलून फ्लोट करता है। और इसी साइंस का इस्तेमाल किया जाता है। जब आपका बैलून नीचे धरती पे है तब आपने क्या किया, आपने एक मोटर को ऑन किया जिसकी वजह से बैलून के अंदर गर्म हवा भरनी शुरू हुई, जिसकी वजह से बैलून धीरे-धीरे हवा में उड़ना शुरू होता है। एक बार वो हवा में पहुंच चुका है तो आप चाहते हैं कि बैलून हवा में फ्लोट करे, ऊपर नीचे ना जाए। तब जाके जो आपका पायलट ऑपरेटर है वो उसमें गर्म और ठंडी हवा का स्तर बराबर कर देगा। And once your ride is finished, उसके बाद अंत में पायलट क्या करेगा, ठंडी हवा का जो स्तर है उसको बढ़ा देगा, जिसकी वजह से बैलून आपका धीरे-धीरे नीचे आना शुरू हो जाएगा। So this is how the hot air balloon works. काफ़ी सिंपल सा प्रिंसिपल है जिसके चलते ये hot air balloon आपको काफ़ी अच्छा नज़ारा दे पाता है। Coming to the Bandhavgarh tiger reserve, देखिए ये वाला जो टाइगर रिजर्व है मध्य प्रदेश में, ये विंध्या हिल्स में स्प्रेड है और ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है for the royal Bengal tigers के लिए। In fact not only for the royal Bengal tigers, यहाँ की जो ज्योग्राफी है वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है बिकॉज यहाँ पे आपको पहाड़ भी देखने को मिलते हैं, घाटियाँ भी देखने को मिलती हैं, नदियाँ भी देखने को मिलती हैं, मार्शेज यानी कि वेटलैंड्स भी आपको देखने को मिलते हैं, इवन मेडोज आपको देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से आपको अलग-अलग तरह की वेजिटेशन देखने को मिल जाती है केवल एक ही टाइगर रिजर्व में। इसके बाद बात करें इसकी बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो यहाँ पे जैव विविधता में वाइट टाइगर्स भी आपको देखने को मिलते हैं, लेपर्ड्स भी और डियर भी देखने को मिलते हैं। इसमें फॉरेस्ट भी आपको तरह तरह के देखने को मिलते हैं, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, सैल ट्रीज हुए, ग्रासलैंड्स हुए। तो इसके चलते आपको, बिकॉज कई सारे फॉरेस्ट हैं, इसके चलते आपको कई सारी बर्ड स्पीशीज भी देखने को मिल जाती हैं। एंड ऑब्वियसली जस्ट इस टाइगर रिजर्व के जस्ट पास में आपको जो बहुत ही प्राचीन bandhavgarh का किला है वो भी आपको देखने को मिल जाता है, उसकी कुछ रिमेन्स आपको देखने को मिलती हैं ऑब्वियसली। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको मालूम होनी चाहिए, कुछ साल पहले की बात है जब bandhavgarh national park में जो गौर की पॉपुलेशन है वो काफ़ी कम हो गई थी बिकॉज एक बीमारी आ गई थी फ्रॉम द कैटल, जिसकी वजह से जितने भी गौर थे वो सभी के सभी मर गए थे। लेकिन कुछ साल बाद मध्य प्रदेश सरकार ने बड़ा फैसला लिया कि वो गौर को रीइंट्रोड्यूस करने वाले हैं from the Kanha national park, जो कि बिल्कुल पास में ही लोकेटेड है। सो कान्हा नेशनल पार्क से इन्होंने कई सारे गौर को उठा के रिलोकेट किया to the Bandhavgarh national park और आज की डेट में ये चीज़ें वहाँ पे सही से चल रही हैं। ऑल्सो I want you to know one more interesting fact कि क्या ये hot air balloon safari जो है ये दुनिया में पहली है। देखिए, अगर हम भारत की बात करें तो भारत की तो ऑब्वियसली पहली ही है। अगर हम ये बात करें कि क्या दुनिया भर में ये पहली है, अगर बात करते हैं कि टाइगर रिजर्व की, तो जी हाँ, टाइगर रिजर्व के कंटेक्स्ट में तो ये दुनिया भर में पहली है। लेकिन अगर हम बात करते हैं कि ये आ, किसी भी नेशनल पार्क में पहली है, तो जी नहीं, ऐसा नहीं है। अफ्रीका में कई सारे फॉरेस्ट हैं, कई सारे नेशनल पार्क्स हैं जहाँ पे अफ्रीकन गवर्नमेंट्स ने जगह जगह पे hot air balloon safari चलाई हुई है। ठीक है, तो ये दुनिया की पहली नहीं है, लेकिन हाँ किसी भी टाइगर रिजर्व की पहली ज़रूर है। और यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि हम आगे जाके जो उनके और टाइगर रिजर्व्स हैं which include Pench, Kanha and Panna, इनमें भी हम hot air balloon safari को इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। अगर बात करें टाइगर पॉपुलेशन इन मध्य प्रदेश की, तो ये भी आपको जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि पिछले कुछ ईयर्स में मध्य प्रदेश की जो टाइगर पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। इनफैक्ट 2014 का जो सेंसस हुआ था उसके अनुसार टाइगर पॉपुलेशन मात्र 308 टाइगर्स की थी, लेकिन आज की डेट में 2019 का जो लेटेस्ट सेंसस हुआ है इसके अनुसार 526 टाइगर्स हैं मध्य प्रदेश की स्टेट में, एंड इसके चलते इन्होंने कर्नाटका की स्टेट को भी टेक ओवर कर लिया है। फाइनली अगर बात करें कि टाइगर पॉपुलेशन आपको कहाँ कहाँ पे देखने को मिलती है, तो कुल मिला के मध्य प्रदेश में छः टाइगर रिजर्व्स हैं जिनकी लिस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं। कान्हा हुआ, पेंच हुआ, पन्ना हुआ, bandhavgarh हुआ, सतपुड़ा हुआ एंड संजय टाइगर रिजर्व हुआ। इनकी लोकेशंस भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, राइट। इसी नोट पे इस वीडियो को करता हूँ समाप्त। आई होप आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.